चेश्मा एक ऐसी चीज है जो हर कोई चाहता है कि हट जाए लेकिन हर कोई इस बात से भी ड़ता है कि इसको हटाते हटाते कहीं विजनी ना चली जाए कोई और प्रॉब्लम ना हो जाए आँख में तो आज मैं ऐसे ही एक प्रोसीजर के बारे में आपको बताऊंगी जो एक त साथ चेश्मे को हटाया जा सकता है नमस्ते मैं हूं टॉक्टर मुहिता शर्मा सीनर आइस स्पेशलिस्ट एंडिको रफ्रैक्टिव सर्जिन अक्ति रूपती इस सेंटर जो सेक्टर 33 नॉइडा में एक आई हॉस्पिकल है इस प्रोसीजर का नाम है ट्रांस एपिथिलियर जो उसके और इसी के बारे में आज हम बात करेंगे हम ने बहुत से ऐसे प्रसीजर की हैं और हमने देखा यह वन अप देएस प्रसीजर है क्योंकि यह टॉचलेस है ब्लेट्लेस है और फ्लैप्लेस है यह तीनो चीज़ें इसमें हैं डेटश होता है इंस्ट्रुमेंट से लेजर की वीम ऊपर से आती है और लेजर हो जाता है फ्लैपलेस होता है नॉर्मली जब हम लेजर करते हैं रूटीन प्रसीजर में तो कॉर्णिया या काली कुतली होती है उसके ऊपर एक पार्शल थिकनस पहले फ्लैप बनाया जाता है उसको है और लेजर होने के बाद इसके उपर एक कॉंटेक्ट लेंस रख दिया जाता है जो कि तीन से चार गूं तक आंख पर लगा रहता है और प्रचेक्टिव होता है तो सेफ यह इसलिए है क्योंकि इसमें कोई इंस्ट्रुमेंट से टच नहीं किया जा रहा इसमें कोई फ्ल अधियर हो जाती है तो यह है अब आउट इसका बहुत बड़ा इड्वांटेज होता है क्योंकि इसमें कोई हम फ्लैट नहीं बना रहे तो हमारे जो कॉर्णिया है जिसके उपर लेजर कर रहे हैं यह प्रिज़र्व रहें जिससे कि बाद में कोई प्रॉबलम ना आये कॉ जिसके उपर कोई इसके उपर इशू आये इन गार ऑगा यह पाया है क्योंकि इसमें कॉर्नेर टिशू हम कम करते हैं कंपे तो एनी अधर लेजर प्रिजि़र्व तो यह थी इंफिमेशन अबार वेल से फ्रिज़र्व तैचलेश्ट ब्लेट लेट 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 कमेंट बॉक्स में जाके हमसे पूछ सकते हैं थैंक्यू